दोस्तों शारुखान के लाडले यानि कि आर्यन खान और अजय देवगन की बेटी नियासा देवगन एक दूसरे को डीट कर रहे हैं ऐसी खबरे आ रही हैं कि दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं शुरुआत दोस्ती से हुई थी बताया जोता है कि आरेन खान और नियासा देवगन एक पार्टी में मिले थे जहां पर इनकी दोस्ती हो गई और उसके बाद से इनके मिलने जुलने का जो प्रोसेस है वो धीरे धीरे बढ़ने लग गया और उसके बाद ये दोनों एक दूसर इनफर्मेशन कंफर्मेशन नहीं आई मगर इनके दोस्ती को लेकर के कई किस से बाहर आते ही रहते हैं इतना ही नहीं आपकी जानकारी के लिए बिता दें कि एक बार करन जोहर ने जब नियासा देवगन के नाम आरेन खान के साथ जोड़ कर पूछा था तो शाहरु खान ट पिता की तरह फिल्म इंडस्री में ही अपना करियर बना रहे हैं आरेन खान एक डारेक्टर के तोर पर डेब्यू कर लिया है और स्टार्डम में वो काम कर रहे हैं आरेन खान ने एड़ भी बनाया है जिसमें वो अपने पिता शाहरु खान के साथ नजर आई थे वहीं साल 2007 और साथ में शाहरु खान और खाजोर वन अपने अच्छे दोस्त करन जोहर की टीवी शो कोफे विद कर N में पहुंचे थे यहां पहुंचकर की चाहर करन दौनों मुझे काजोल का रिष्टेदार बनने पर भी डर लग रहा है हाला कि शाहरुखान ने ये सब मज़ाग में कहा था लेकिन दोनों के रिलेशनशिप को लेकर बॉलिवूल के बाजशाह टेंशन में जरूर आ गये थे वही करण जोहर ने काजोल से भी यही सवाल किया इसके बाद काजोल ने काफी सहसता से जवाब दिया था काजोल से करन ने पूछा था कि नियासा अगर आरेन को डेट करेंगी तो आपका क्या रियक्शन रहने वाला है इसको लेकर काजोल ने हस्ते हुए कहा था कि दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे काजोल को दोनों के रिष्टे में कोई परशानी नहीं होगी वेल ये तो सालों पुराने बात है लेकिन काजोल की बेटी नियासा और शाहर के बेटे आरेन खान के बीच में किस किसम का रिष्टा है ये तो आने वाले वक्त में ही साफ हो पाएगा खेर आप बिताईए कि आप भी यह जाते हैं कि आरेन खान और नियासा देउगन एक दूसरे को डेट करें और एक बांड क्रियेट करें बिताईए अपनी राए नीचे एक कॉमेंट सेक्शन में